पौधों में सक्रिय परिवहन और अक्रिय परिवहन हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है। उसके पश्चात हम लोग देखेंगे कि पौधों में विसरण का महत्व क्या होता है। तो पौधों के जो वायवीय भाग होते हैं उसका ज, जो जल जो होता है वो वाष्प के रूप में निष्कासन करता है, वाष्पोत्सर्जन करता है, जिस क्रिया को क्या बोलते हैं, विसरण की जो क्रिया जो होती है वो किस पर निर्भर करता है, विसरण पर निर्भर करता है। श्वसन और प्रकाश संश्लेषण जैसी अभिक्रियाओं के दौरान जब श्वसन होता है पौधों में और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है तो गैसीय आदान प्रदान होता है, जिसको क्या बोलते हैं, गैसीय विसरण बोलते हैं, ठीक है। कुछ पौधों के पुष्प पत्तियों में उपस्थित उपस्थित वाष्पशील एरोमेटिक पदार्थ जो होते हैं, पत्तियों में जितने भी एरोमेटिक पदार्थ होते हैं उसका वायु में विसरण जो होता है उसके कारण क्या होता है, जो सुगंध होता है वो चारों तरफ फैलता है। या सुगंध जो होता है परागकर्ता को आकर्षित करने हेतु, ये भी क्रिया किस पर निर्भर होती है, विसरण पर निर्भर होती है। आयन विसरण की प्रक्रिया के तहत आयन निष्क्रिय लवण परिवहन आसानी से अवशोषित होते हैं। आयन विसरण की जो प्रक्रिया होती है उसके तहत आयन जो होते हैं वो निष्क्रिय लवण परिवहन आसानी से होते हैं। यह प्रक्रिया जो होता है कार्बनिक विलेयों के रूप में भोज्य पदार्थों का संवहन करने में भी सहायता करती है। नेक्स्ट है आपका परगम्यता, पारगम्यता, परमिबिलिटी। जीवन कोशिका के जीव द्रव्य बाहर की ओर कोशिका झिल्ली द्वारा घिरी रहती है। जो जीव कोशिका में जो जीव द्रव्य होता है वो एक झिल्ली के माध्यम से घिरा हुआ होता है, जिसे क्या बोलते हैं, जो जीव द्रव्य होता है वो बाहरी वातावरण से सुरक्षित रहता है, मतलब उसमें विनिमय का कार्य नहीं होता है, ठीक है। लेकिन ये सफलतापूर्वक क्या करता है, जो खनिज लवण बाहर से आते हैं उनको अवशोषित करने का कार्य करता है। और झिल्लियों की वह क्षमता जिसके द्वारा वे किसी घुलनशील पदार्थ को अपने में से होकर आने जाने देती है उसको क्या बोलते हैं, पारगम्यता कहते हैं। देखो, एक सुरक्षित थैली में, थैले के नुमा पदार्थ, थैले के नुमा जो झिल्ली होता है थैली जैसा, उसमें क्या होता है, जीव द्रव्य सुरक्षित होता है। लेकिन जो कोई घुलनशील पदार्थ होता है या खनिज लवण जो होता है उसको अवशोषित कर लेता है और उसको अवशोषित करने के बाद उत्सर्जित भी करने का क्षमता रखता है, ठीक है। जिसके द्वारा घुलनशील पदार्थ को अपने में से होकर आने जाने देता है उसको क्या बोलते हैं, कोई कोशिका, उसको पारगम्यता कहते हैं। अब इसका प्रकार देखते हैं। पारगम्यता का दो तीन प्रकार के होते हैं, अपारगम्य झिल्ली, पारगम्य झिल्ली और अर्धपारगम्य झिल्ली। अपारगम्य झिल्ली होता है जिसमें से कोई भी चीज़ ना वो बाहर आने देता है ना वो बाहर से कोई किसी भी चीज़ को अंदर जाने नहीं देता। उदाहरण है आपका कार्क कोशिका। फिर है पारगम्य झिल्ली, परमिएबल मेम्ब्रेन जिसको बोलते हैं, वह झिल्ली जो अपने में से होकर पदार्थ को आने जाने दे देती है, पदार्थ को आने भी देती है और जाने भी देती है, जैसे विलायक और विलय के अणुओं को, वे पारगम्य झिल्ली कहलाती है। उदाहरण है सेल्यूलोज की बनी पादप कोशिका, पादपों की कोशिका भित्ति। फिर है अर्ध पारगम्य झिल्ली, वे झिल्लियाँ जो अपने में से केवल विलायक के अणुओं को ही अपने में आने जाने देती है, अर्थात विलय के अणुओं का आवागमन नहीं होने देती, अर्ध पारगम्य झिल्ली कहलाती है। उदाहरण है अंडे का झिल्ली। क्या करता है, कुछ पदार्थों को तो आने देती है, कुछ विलायकों के अणुओं को आने देती है और विलय के अणुओं को बाहर जाने नहीं देती है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, अर्ध पारगम्य झिल्ली।
फिर डी है आपका चयनात्मक या वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली। इसका मतलब ये होता है कि जो विलायक के या अणु, जो विलायक के अणु जो होते हैं वो कुछ उसके साथ साथ कुछ विलय जो होते हैं उसको भी क्या कर लेते हैं, आर पार जाने दे देते हैं विलायक के अणुओं के साथ। तो विभेदक पारगम्य या चयनात्मक पारगम्य या वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहलाता है। उदाहरण है कोशिका झिल्ली, रिक्तिका की झिल्ली, कोशिकांगों की झिल्लियाँ आदि। देखो इम्परमिएबल मतलब कुछ चीज़ भी अंदर नहीं घुसने देता, परमिएबल मतलब आने देता है विलायक के अणुओं को, सेमी परमिएबल कुछ चीज़ों को आने देता है और कुछ चीज़ों को नहीं, जैसे कि विलायक के अणुओं को आने देता है और विलय के अणुओं को नहीं। और फिर है सिलेक्टिवली परमिएबल मतलब विलय के अणुओं के साथ कुछ विलय, विलायक के अणुओं के साथ कुछ विलय के अणु भी क्या कर लेते हैं, आ जाते हैं। विभिन्न प्रकार के विलयन, नेक्स्ट टॉपिक है आपका विभिन्न प्रकार के विलयन। कोशिका चाहे कहीं भी हो उसके चारों ओर हमेशा किसी न किसी प्रकार का माध्यम उपस्थित होता है, मतलब कोशिका के आसपास कोई ना कोई माध्यम उपस्थित होता है जिससे कोशिका के तुलना में उपस्थित बाह्य माध्यम के विलयन की सांद्रता के आधार पर विलयन तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, जो कोशिका के विलयन, कोशिका के अंदर जो विलयन होती है उसके आ, उसकी उपस्थिति के आधार पर जो बाहर बाह्य क्षेत्र में जितने भी विलयन होती है उसकी सांद्रता के आधार पर विलयन तीन प्रकार की श्रेणी में होती है, जिसमें से तीन प्रकार कौन कौन सा है, समपराश्री विलयन। समपराश्री विलयन किसको बोलेंगे, जब किसी विलयन की सांद्रता कोशिका के कोशिका द्रव्य की सांद्रता के बराबर हो तो उसे समपराश्री विलयन कहते हैं। क्या बोलते हैं, समपराश्री विलयन किसको बोलेंगे कि जब किसी विलयन की सांद्रता, मतलब कोई विलयन है उसकी जो सांद्रता है वो कोशिका के कोशिका द्रव्य की सांद्रता के जैसे ही हो, उसके बराबर ही हो कोशिका द्रव्य की सांद्रता और बाह्य माध्यम की सांद्रता बराबर हो तो इसे समपराश्री विलयन कहते हैं। जैसे कि नमक का 0.9% घोल RBCS का समपराश्री विलयन है। ये है पहला समपराश्री विलयन। आइसोटोनिक जो क्या होता है, जिसमें बाह्य माध्यम और आंतरिक माध्यम दोनों में क्या होता है, सेम होता है। फिर है आपका दूसरा अतिपराश्री विलयन, अतिपराश्री सॉरी अल्पपराश्री विलयन, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन जिसको बोलते हैं। समपराश्री विलयन को क्या बोलेंगे, समपराश्री विलयन को हम लोग बोलते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन। ठीक है, आइसोटोनिक सॉल्यूशन जिसको क्या बोलेंगे, समपराश्री विलयन। फिर है अल्प पर, पर, पराश्री विलयन जिसको क्या बोलेंगे हम लोग, हाइपोटोनिक विलयन। इसमें क्या होता है कि इसमें जो कोशिका की सांद्रता होती है, कोशिका में जो विलयन की सांद्रता होती है, जो बाह्य माध्यम में सांद्रता होती है विलयन की, वो कोशिका द्रव्य के विलयन की सांद्रता से कम होती है। मतलब कम परासरण दाब एवं कम ऋणात्मक विलय विभव हो तो उसे अल्प पराश्री विलयन कहते हैं। क्या बोलते हैं, अल्प पराश्री विलयन। कब, जब बाह्य माध्यम का जो सांद्रता हो तो बाह्य विलयन, बाह्य माध्यम में जो विलयन उपस्थित होता है उसकी जो सांद्रता होती है वो कोशिका द्रव्य की सांद्रता से कम होती है, उसको बोलते हैं अल्प पराश्रयी विलयन बोलते हैं। ठीक है, फिर है अतिपराश्रयी विलयन। जब किसी विलयन की सांद्रता कोशिका द्रव्य की अपेक्षा अधिक हो, मतलब बाह्य माध्यम जो है उसकी सांद्रता जो है वो कोशिका द्रव्य की सांद्रता से अधिक हो तो उसको क्या बोलते हैं, अतिपराश्रयी विलयन बोलते हैं। इसको हाइपरटोनिक विलयन हाइपरटोनिक सॉल्यूशन भी बोलते हैं। थ्री प्रकार, तीन टाइप्स के होते हैं, पहला आइसोटोनिक, फिर है दूसरा हाइपोटोनिक और तीसरा है हाइपरटोनिक। क्लियर? नेक्स्ट टॉपिक है आपका परासरण। परासरण वह प्रक्रिया होती है जिसमें कि वह कार्यकारी प्रक्रिया है, मतलब जिसमें ऐसा कार्य होता है जिसमें विलायक के अणुओं का प्रवाह एक रेखा में होता है, उच्च सांद्रण से निम्न सांद्रण की ओर। किसका प्रवाह होता है? विलायक का प्रवाह जो होता है वो एक रेखा में होता है, मतलब एक सिंगल लाइन से चलता है, जैसे कि उच्च सांद्रण से निम्न सांद्रण की ओर, और उसका दूसरा रेखा नहीं होता। इसको अर्ध पारगम्य या चयनात्मक पारगम्य झिल्ली की सहायता से होता है। यह किसके माध्यम से होता है? अर्ध पारगम्य या चयनात्मक पारगम्य झिल्ली की सहायता से। परासरण की क्रिया में जल के अणु की गति तब तक होती रहती है जब तक कि दोनों विलयनों की सांद्रता बराबर नहीं हो जाती। परासरण की क्रिया में क्या होता है, तब तक की पर, तब तक परिवहन होता है, तब तक गति करता है विलायक के अणु जब तक कि दोनों माध्यम का सांद्रता जब तक बराबर न हो। परासरण के प्रकार, परासरण दो प्रकार का होता है, अंतःपरासरण क्रिया और बाह्य परासरण क्रिया। अंतःपरासरण प्रक्रिया जिसको बोलेंगे एंडोऑस्मोसिस, जिसमें क्या होता है कि पादप कोशिका में जमे समय क्या होता है, जल या किसी अन्य विलायक के अणु बाहरी विलयन से कोशिका के अर्ध अंदर अर्ध पारगम्य झिल्ली से होकर विसरण करते हैं। क्या बोल रहा है, अंतःपरासरण की प्रक्रिया वह प्रक्रिया होती है जिसमें पादप कोशिका में जो परासरण की क्रिया होती है उसके समय जो जल का अणु, जल या किसी अन्य विलायक के अणु होते हैं, जल या किसी अन्य विलायक के अणु का क्या होता है, बाहरी विलयन से, ये जल का अणु हो गया, ये हो गया बाहरी विलयन, ठीक है। ये क्या करता है, कोशिका से अर्ध पारगम्य झिल्ली से होकर विसरण करते हैं। कोशिका यहाँ पे हो गया कोशिका, और इसमें क्या हो गया कि अर्ध पारगम्य झिल्ली से होकर विसरण करते हैं, तो इस क्रिया को क्या बोलते हैं, अंतःपरासरण कहते हैं। उदाहरण है किशमिश। किशमिश को जब हम लोग जल के रखा रखते हैं, जल में डालते हैं, तो वो क्या करता है, किशमिश जो होता है वो पानी को पूरा अवशोषित कर लेता है और फूल जाता है, क्योंकि किशमिश में शर्करा की सांद्रता क्या होती है, अधिक होती है। क्या होता है, किशमिश में शर्करा की सांद्रता क्या होती है, अधिक होती है। अंतःपरासरण में समझ में आया, अंतःपरासरण क्या होता है कि जो जल का कोई अणु होता है वो क्या करता है, किसी बाह्य माध्यम में जो विलयन होता है उसमें अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर क्या करता है, विसरण करता है। उदाहरण है आपका किशमिश का। नेक्स्ट है आपका बाह्य परासरण, जिसको बोलते हैं एक्सोऑस्मोसिस। जब किसी पादप कोशिका में परासरण की क्रिया जब होती है तो जल या विलायक के जो अणु होते हैं, कोई भी जल या विलायक के अणु जो होंगे कोशिका से बाहर की विलयन, बाहरी विलयन की ओर अर्धपारगम्य झिल्ली से क्या करते हैं, विसरण करते हैं। जब बाह्य परासरण की क्रिया किसको बोलेंगे कि जब कोई भी जल या विलयन के अणु जो होते हैं, जल या विलयन सॉरी जल या विलायक के जो अणु होते हैं वो कोशिका से बाहरी विलयन की ओर, कोशिका जो है उससे बाहरी विलयन की ओर विसरण करते हैं, तो इस क्रिया को बाह्य परासरण कहते हैं। जब जल अवशोषित करके फूले हुए किशमिश को शक्कर के सांद्र सांद्र विलयन में डालते हैं तो जल के बाह्य परासरण के कारण वह सिकुड़ जाता है। क्या होता है कि जब जो फूला हुआ किशमिश होता है जिसको जल में डाल देते हैं तो फूला हुआ जो किशमिश होता है उसको शक्कर के सांद्र विलयन में रखा जाता है, शक्कर ज़्यादा वाले विलयन में रखा जाएगा तो क्या करेंगे, वो जो जल होता है वो बाह्य परासरण करता है, मतलब किशमिश जो होता है वो सिकुड़ जाता है। और जब लाल रक्त कणिकाओं को इरिथ्रोसाइट्स को दो परसेंट का कारण वो सिकुड़ कर झुर्रीदार हो जाते हैं। जब लाल लाल रक्त कणिका जो होता है जिसको इरिथ्रोसाइट्स बोलेंगे, उसको क्या करेंगे, two percent N A C L विलयन में रखा जाता है तो क्या होता है, बाह्य परासरण के कारण वो सिकुड़ जाता है और झुर्रीदार हो जाता है। ठीक है, अब है आपका नेक्स्ट टॉपिक परासरण दाब। परासरण दाब वो होता है जो जब दो विभिन्न सांद्रता वाले विलयन को एक अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा अलग किया जाता है। अलग अलग देखो, दो विलयन होगा जिसमें क्या होगा, अलग अलग सांद्रता वाला विलयन होगा और अलग अलग सांद्रता वाले विलयन को एक अर्धपारगम्य झिल्ली के द्वारा पृथक किया जाता है, अलग किया जाता है, तो उसको क्या बोलेंगे, तो तब उस विलयन में घुलनशील विलेय पदार्थों की उपस्थिति के कारण जो दाब उत्पन्न होता है, तो उसमें क्या होता है, उस विलयन में जो घुलनशील पदार्थ हो गए, कुछ ना कुछ घुला होगा तब तो वो विलयन बना है ना, तो जो विलयन में जो घुलनशील पदार्थ है, विलेय पदार्थ है, उनकी उपस्थिति जो होती है उसको बोलते हैं परासरण दाब। क्या बोलेंगे परासरण दाब को हम लोग अगर एक लाइन में समझेंगे तो क्या है कि परासरण दाब में जब दो विलयन होते हैं उसको अर्धपारगम्य झिल्ली के द्वारा उनके उनको अलग किया जाता है और then उसके पश्चात क्या होता है कि उसमें जो विलेय के कण है या फिर विलेय जो घुलनशील पदार्थ है उनका जो दाब होता है या उनकी जो मात्रा होती है उसको क्या बोलेंगे, परासरण दाब कहते हैं। ठीक है, किसी विलयन का परासरण दाब उस दाब के बराबर होता है जो अर्धपारगम्य झिल्ली से शुद्ध होकर विलय या अविलायक के अणुओं को उसके अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर प्रवाहित होने से रोक दे। किसी विलयन का परासरण दाब पारिभाषिक तौर पर देखेंगे तो किसी विलयन का परिभाषिक सॉरी किसी विलयन का परासरण दाब वह दाब होता है, उस दाब के बराबर होता है जो अर्धपारगम्य झिल्ली के द्वारा शुद्ध होकर क्या होता है, शुद्ध जल अथवा विलायक के अणुओं को उसके अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर प्रवाहित होने से रोक दे। परासरण दाब का मापन वायुमंडलीय दाब के रूप में किया जाता है। एक atmosphere is equal to one point zero one bars. Van't Hoff नामक वैज्ञानिक ने बताया कि विलयन के परासरण दाब एवं विलयन की सांद्रता में संबंध दर्शाने के लिए एक समीकरण दिया उन्होंने, जिसमें उन्होंने बताया कि pi is equal to V, V is equal to N S R T, जहाँ पे पाई जो होता है वो क्या हो जाता है, N S by V R T, N S is equal to क्या, N S by V is equal to C, pi is equal to C R T. ठीक है, यहाँ पर जो पाई है वो क्या है, परासरण दाब है। ये क्या है, ये जो है परासरण दाब है, ये पाई जो है परासरण दाब है, वी जो है विलायक का आयतन है। तो परासरण दाब, विलायक के आयतन में जो परासरण दाब है वो किसके बराबर है, बोल रहा है विलय के अणुओं की संख्या के बराबर है। ठीक है, फिर R is equal to क्या है, गैस स्थिरांक, यहाँ पे जो आर है वो गैस स्थिरांक है। ठीक, टी जो है मानक ताप है, टी मतलब टेम्परेचर, और सी मतलब क्या होता है, सांद्रता। सी मतलब ये N N S by V जो है वो सी इज इक्वल टू सांद्रता। ठीक है।
परासरण दाब का जो मान होता है विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थों की मात्रा के समानुपाती होता है। परासरण दाब का जो मान होगा वो किसके बराबर होगा? विलयन में जित, जिस विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ, कोई विलयन होगा उसमें जितने भी विलेय पदार्थ होंगे उसके मात्रा के समानुपाती। अतः अधिक सांद्रता वाले विलयन का परासरण दाब भी अधिक होता है, जबकि कम कम सांद्रता वाले विलयन का परासरण दाब क्या होगा? कम होगा। ठीक है, परासरण दाब उसके शुद्ध विलायक के अपेक्षा अधिक होता है। क्या होता है? परासरण दाब उसके शुद्ध विलायक की अपेक्षा अधिक। इस प्रकार के परासरण की क्रिया के समय अणुओं का प्रवाह जो होता है वो कम परासरण दाब अर्थात कम सांद्रता वाले विलयन अर्थात अथवा हाइपोटोनिक विलयन से अधिक परासरण दाब अर्थात अधिक सांद्रता वाले विलयन और हाइपरटोनिक विलयन की ओर होता है। मतलब कम सांद्रता वाले विलयन से अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर होगा। अगर विपरीत परासरण देखेंगे तो यह जल द्वारा विपरीत दिशा में जाने वाली गति होती है जो अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा क्या होता है, अधिक सांद्रता वाले विलयन से अति तनु विलयन की ओर होता है। क्या बोल रहे हैं कि अधिक सांद्रता वाले विलयन से अधिक तनु वाले विलयन की ओर होगा, उसको क्या बोलेंगे? विपरीत परासरण। इसमें अधिक सांद्रता वाले विलयन पर बाह्य दाब लगाया जाता है, तब वो तनु विलयन की ओर अपना गमन करते हैं। इस विधि द्वारा शुद्ध जल जो होता है वो उसको बाहर भेजा जाता है। फिर है प्रासरण, परासरण विभव या विलय विभव, ऑस्मोटिक पोटेंशियल बोलते हैं जिसको। ऑस्मोटिक पोटेंशियल क्या होता है कि यह विलय के कणों की उपस्थित उपस्थिति के कारण जो जल में विलय के कण जो उपस्थित होते हैं उसके में जो रासायनिक विभव में होने वाली कमी है उसको बोलते हैं। ठीक है, परासरणी या विलय की गणना निम्नांकित सूत्र द्वारा करते हैं। V S is equal to C R T, जहाँ पे वी एस क्या है आपका वॉल्यूम है, ठीक है, आयतन है। सी इज इक्वल टू आपका क्या है, अणुओं की संख्या, R is equal to gas स्थिरांक और टी इज इक्वल टू क्या है आपका टेम्परेचर। परासरण का महत्व मूल रोमों द्वारा जल के अणुओं को अवशोषण कर परासरण द्वारा संभव होता है। मूल रोम द्वारा जलों का अवशोषण किसका होता है? जल के अणुओं का अवशोषण परासरण के माध्यम से होता है। परासरण के कारण पादप शरीर में एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक जल का संचरण होता है, है ना, संवहन होता है। पादप के विभिन्न अंग पर परासरण के द्वारा स्फीत रहते, टर्गिड रहते, ठीक है, जिससे वह अंग अपना कार्य अच्छी तरह से कर सकता है। अर्थात कोशिका झिल्ली जो होता है वो कोशिका भित्ति के संपर्क में रहता है। परासरण पौधों को दृढ़ता प्रदान करता है। जो परासरण होता है वो क्या करता है, पौधों को दृढ़ता देता है, जिससे वह अपने आकार को बनाए रखता है। रंध्रों का खुलना एवं बंद होना परासरण पर निर्भर करता है। जो रंध्र होते हैं, है ना, स्टोमेटा के जो रंध्र होते हैं ना, छेद छिद्र जिसको बोलते हैं, उसका खुलना या बंद होना किस पर निर्भर करता है, परासरण पर निर्भर करता है। जड़ के वृद्धि का सिर्फ परासरण के कारण स्फीत रहकर मृदा के कणों को भेदने में समर्थ रहते हैं। मृदा जो जल होते, सॉरी जो जड़ होते हैं वो क्या कहते हैं, मिट्टी को खोद कर नीचे बढ़ते जाते हैं ना, वो उसके किसके कारण होता है, परासरण के कारण। फलों तथा बीजाणुधानियों के स्फुटन की प्रक्रिया, फल और बीजाणुधानियों की फटने की जो प्रक्रिया होती है और जीव द्रव कुंचन प्लाज्मो प्लाज्मोलाइसिस आदि की भी जो क्रिया होती है वो किसके ऊपर निर्भर करती है? परासरण के ऊपर निर्भर करती है। अब अंतर आता है परासरी दाब और परासरी विभव का। तो परासरी दाब को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ओपी से, ऑस्मोटिक प्रेशर से, और ऑस्मोटिक पोटेंशियल इसको साई एस से प्रदर्शित करते हैं। परासरी दाब को मापा जा सकता है, इसे बार में मापा जाता है, एक mega pascal is equal to ten bar, इसे मापा नहीं जा सकता विभव को। परासरी दाब जो होता है वो धनात्मक होता है, जबकि परासरी विभव जो होता है वो ऋणात्मक होगा। परासरी विभव के बराबर विपरीत, परासरी विभव के बराबर और विपरीत होता है, जबकि परासरी विभव जो होता है वो संख्यात्मक आधार पर परासरण दाब और परासरी विभव के बराबर होता है, लेकिन इसका संकेत विपरीत होता है। इसको अगर देखेंगे परासरी दाब को, तो अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा जब घोल को शुद्ध जल से पृथक करते हैं तो घोल द्वारा उत्पन्न दाब को परासरी दाब कहते हैं, जबकि परासरी विभव शुद्ध जल की अपेक्षा जल विभव निम्न होता है और निम्नता के कारण विलय द्रवी के कारण द्रवीकरण के कारण होता है। इसे क्या बोलते हैं? विलय विभव कहते हैं। इसके बाद एक और क्वेश्चन बनता है यहाँ से, परासरण और विसरण में अंतर। विसरण क्या होता है कि यह सभी क्रिया, यह जो क्रिया होता है पदार्थों के ठोस, द्रव और गैस में होता है, जबकि परासरण जो होता है वो द्रव तथा उसमें उपस्थित विलय के मध्य होता है। विसरण जो होता है वो दोनों पदार्थों के मध्य किसी प्रकार की झिल्ली नहीं होती। विसरण करने वाले जो दो पदार्थ होते हैं उनके मध्य कोई झिल्ली नहीं होती, जबकि परासरण जो होता है उनके मध्य अर्धपारगम्य झिल्ली होती है, अर्धपारगम्य, है ना। विसरण जो होता है वो सभी दिशा में होता है, जबकि परासरण क्या होता है, एक ही दिशा में होता है। इस विसरण जो होता है इसमें कोई पन्ने नहीं होते, इसमें क्या होता है, दाब नहीं होता, ठीक है। परासरण दाब उत्पन्न होता है जो विलयन की सांद्रता पर निर्भर करता है। विसरण जो होता है एक सामान्य भौतिक क्रिया है जो पदार्थों के स्वतंत्र कणों द्वारा प्रदर्शित एक गति को दर्शाता है, जबकि परासरण एक विसरण है जो क्या करता है, एक अर्धपारगम्य वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के उपस्थिति में होता है। पादप कोशिका का परासरण संबंध। कोशिकाओं में विभिन्न समपरासरी, अल्पपरासरी और अतिपरासरी विलयनों में रखने पर कौन-कौन से प्रकार की घटनाएं होती है उसमें उसका संबंध दर्शाता है, ठीक है। जैसे का स्फीति दाब और भित्ति दाब, टर्गर प्रेशर और टर्गर प्रेशर को टीपी भी बोलते हैं, वॉल प्रेशर भी बोलते हैं। जब कोई कोशिका जो होता है वो अंतःपरासरण की क्रिया के द्वारा जल को अवशोषित करता है तो कोशिका के कोशिका रस, कोशिका की भित्ति के मध्य एक दबाव उत्पन्न होगा। देखो ये कोई कोशिका है, उसमें जल आया तो वो क्या हो गया, फूलकर बड़ा हो गया। तो इसके मध्य क्या होता है, इसमें क्या होगा कि कोशिका रस और कोशिका भित्ति, इसमें जो कोशिका रस होगा और उस भित्ति के में एक दबाव उत्पन्न होगा, एक खिंचाव उत्पन्न होगा। तो ऊपर लगे इस दबाव के कारण कोशिका जो होती है फैल जाती है और कोशिका का आयतन बढ़ जाता है। इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, स्फीतता या फिर आसूनता कहते हैं। कोशिका रस के द्वारा कोशिका भित्ति के विरुद्ध लगने वाले इस दाब को आसूनता या स्फीति दाब कहते हैं।
चूंकि कोशिका भित्ति जो होती है प्रत्यास्थ होती है, कोशिका की जो भित्ति होती है वो इलास्टिक होती है, अतः वह स्फीति दाब के विरुद्ध इलास्टिक होता है, इससे क्या होता है, स्फीति दाब के विरुद्ध क्या करता है, विपरीत दिशा में जीव द्रव्य पर एक दबाव डालता है। इस दबाव को क्या बोलते हैं, वॉल प्रेशर कहते हैं। इलास्टिक होता है लेकिन वो खिंचाव करता है, तो खिंचाव होगा तो दबाव पड़ता है ना, दबाव होगा तब तो वो खिंचाएगा, उसको क्या बोलते हैं, भित्ति दाब कहते हैं, जिसको वॉल प्रेशर कहते हैं। तो टर्गिट टर्गर प्रेशर जो होता है, टर्गिट प्रेशर स्फीतता या फिर जो वॉल प्रेशर होता है, भित्ति में जो प्रेशर होता है वो दोनों बराबर होता है। तो स्फीति दाब का अगर महत्व देखेंगे तो स्फीति दाब जो है वो कोशिकाओं और पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। स्फीति दाब किसके लिए आवश्यक होता है, कोशिकाओं और पौधों की वृद्धि के लिए। दूसरा अगर देखेंगे तो विभिन्न प्रकार की गतियां जो होती है स्फीति दशा में होने वाले विभिन्न प्रकार के परिवर्तनों के कारण होती है। उदाहरण है शिखा चरण गति, कंपानुकंचन गति, कंपानुकंचन आदि। यांत्रिक ऊतकों की आसुन्नता के कारण पौधों को मजबूती प्रदान होती प्राप्त होती है। यह कई पौधों और पत्तियों में गति में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। उदाहरण है छुई मुई। केवल स्फीति कोशिका में ही विभाजन और वृद्धि पाई जाती है। फिर है विसरण दाब न्यूनता या चूसण दाब। ठीक है, विसरण दाब न्यूनता किसको बोलेंगे, डिफ्यूजन प्रेशर डिफिसिएट बोलते हैं, जिसको किसी विलयन और उसके शुद्ध विलायक के विसरण दाब की मात्रा। जब कोई भी विलयन और उसका शुद्ध जो विलयन होता है, शुद्ध विलायक जो होता है, उसके विसरण के दाब की की मात्राओं का जो अंतर होता है, विलयन और उसमें जो शुद्ध विलायक होता है उसमें जो दाब की मात्राओं का अंतर होता है, उस समय जिस समय दोनों क्या होते हैं, सम वायुमंडलीय दाब और तापमान पर हो, क्या हो, सम वायुमंडलीय दाब और तापमान पर हो, तो वास्तव में किसी कोशिका का विसरण दाब दाब जो होता है वो न्यूनता कोशिका की जल अवशोषण शक्ति का मापक है, मापक है। ठीक है, जिस कारण इसे क्या बोलते हैं, चूसण दाब कहते हैं। इसे निम्न प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। एक निश्चित ताप और दाब पर किसी विलयन एवं उसके शुद्ध विलायक के विसरण दाब में अंतर को क्या बोलते हैं, विसरण दाब में न्यूनता, डीपीडी बोलते हैं। शॉर्ट में क्या बोलते हैं, डीपीडी, डिफ्यूजन प्रेशर डिफिसिएट। एक निश्चित ताप और दाब पर किसी विलयन में एक, मतलब उसमें दाब कम या ज़्यादा ना होना चाहिए, एक ही दाब और ताप होना चाहिए, तो किसी विलयन में उसके शुद्ध विलायक में जो विसरण दाब होता है उसी को ही क्या बोलते हैं, विसरण दाब में न्यूनता। इसको डीपीडी भी कहते हैं। तो सांद्रता के बढ़ने से डीपीडी का मान भी बढ़ जाता है। यदि सांद्रता बढ़ता है तो डीपीडी का मान बढ़ जाता है, और अगर सांद्रता कम होता है तो उसके डीपीडी का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अतः किसी विलयन का डीपीडी उसके सांद्रता के समानुपाती होता है। डीपीडी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, मेयर नाम के वैज्ञानिक ने सन 1938 में किया था। रेनर नाम के वैज्ञानिक ने 1915 में डीपीडी शब्द का प्रयोग चूसण दाब के लिए किया था, सकर प्रेशर के लिए किया था।
विसरण दाब न्यूनता जो है वो पादप दाब दाब और स्फीति दाब में संबंध, तीनों विसरण दाब न्यूनता पाद और परासरण दाब एवं स्फीति दाब में क्या संबंध होता है कि पौधों की कोशिकाओं में उपस्थित जो रस होते हैं एवं कार्बनिक एवं अकार्बनिक पदार्थों का जल के साथ बना विलयन होता है, पौधों की जो कोशिका है उसमें उपस्थित रस रस होता है, पौधों की कोशिका में सेप होता है, तो उनमें जो कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का जल के साथ बिना जल के साथ बना जो विलयन होता है उसी को बोलते हैं, ठीक है। अतः यहाँ पर जल क्या होता है, एक शुद्ध विलायक है। जो जल होगा वो क्या होगा, शुद्ध विलायक होगा। और शुद्ध, इसको शुद्ध जल में रखा जाता है तो डीपीडी का मान अधिक होने के कारण इसमें जल का अंतःपरासरण होता है। अतः दूसरे शब्दों में देखेंगे तो डीपीडी जो है वो जल के अवशोषण की क्षमता है। डीपीडी का मतलब ही क्या होता है कि जल का अवशोषण कितना हो सकता है और कितना है। अतः इसे कभी कभी चूसण दाब भी कहते हैं। डीपीडी को ही क्या बोलेंगे, चूसण दाब भी बोल सकते हैं, या परासरण दाब एवं स्फीति दाब से संबंध रखता है। किससे किससे संबंध रखता है, परासरण दाब और स्फीति दाब से संबंध रखता है। ये देखो, ये है सेल वॉल। सेल वॉल के बारे में क्या वॉल प्रेशर लगता है इसमें, ठीक, वॉस्कुलर सेप, जो सेप पहले से जो रस होता है, है ना, सेल में जो रस होता है इसमें ऑस्मोटिक प्रेशर लगता है, टर्गर प्रेशर इस प्रकार का लगता है, विपरीत दिशा में ऑस्मोटिक प्रेशर जो होता है वो एक दिशा में लगता है, इसको बोलेंगे। ये जो है वो साम्यावस्था में डीपीडी, ओपी और sorry DPD, OP, osmotic pressure और टीपी टर्गर प्रेशर के मध्य जो संबंध है उसको ये पिक्चर दर्शाता है। प्रारंभ में जब देख देखते थे तो कोशिका और कोशिका द्रव्य की जो सांद्रता है वो अधिक रहती थी, लेकिन परासरण दाब में अधिकतम होता है। जब परासरण दाब अधिकतम होता है अतः डीपीडी का मान भी अधिक होगा। अतः प्रारंभ में डीपीडी एवं ओपी का मान बराबर होता है। प्रारंभ में जब कोशिका के कोशिका द्रव्य की सांद्रता अधिक रहती है, जब कोशिका में कोशिका द्रव्य की सांद्रता अधिक रहती है तब उसका परासरण दाब भी अधिकतम होता है। कोई भी कोशिका होती है उसका क्या होता है, कोशिका द्रव्य की सांद्रता, कोशिका में कोशिका द्रव्य की सांद्रता अधिक रहती है तब उसमें क्या होगा, परासरण दाब अधिक होगा, अतः डीपीडी का मान भी अधिक होता है। अतः प्रारंभ में डीपीडी और ओपी का मान लगभग बराबर रहता है, ठीक। इस अवस्था में कोशिका में स्फीति दाब जो होगा वो न्यूनता या शून्य होगा, टर्गर प्रेशर जो होगा वो न्यून होगा। जब कोशिका में अंतःपरासरण होता है, है ना, जब किसी चीज़ को वो अवशोषित कर लेता है तब परासरण दाब का मान क्या हो जाता है, कम होता है और टीपी का मान बढ़ता जाता है। और अगर परासरण दाब का मान कम है तो डीपीडी भी क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो इसके विरुद्ध जब कोशिका द्रव्य जो होता है वो कोशिका भित्ति के विरुद्ध में, उसके विपरीत में एक दाब लगाता है जिसको क्या बोलते हैं, टर्गर प्रेशर, स्फीति दाब कहते हैं। चूंकि कोशिका भित्ति प्रत्यास्थ होती है, इलास्टिक होती है, कोशिका भित्ति क्या होती है, इलास्टिसिटी वाला होता है, खींच सकता है, सिकुड़ सकता है, तब वह बराबर किंतु विपरीत दिशा में उतना ही दाब कोशिका द्रव्य पर आरोपित करता है। इस दाब को क्या बोलते हैं, वॉल प्रेशर कहते हैं। अतः इस स्थिति में टर्गर प्रेशर और वॉल प्रेशर क्या होता है, लगभग बराबर होता है।
इसमें देखो बताया गया है कि जो रिलेटिव वॉल्यूम ऑफ सेल होता है, है ना, इसमें क्या होता है, ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है, ये ये क्या होता है, सेल, सेल जो है जब फुल्ली टर्गिड होता है ना, और इसमें क्या है कि इक्विवेलेंट प्रेशर लगता है। जब इक्विवेलेंट प्रेशर लगता है तो डिफ्यूजन प्रेशर और डिफिशिएट कम और ज़्यादा कैसे होगा, जब टर्गर प्रेशर बढ़ते जाता है तो ये क्या होता है, कम होते जाता है, डिफ्यूजन प्रेशर डीपीडी कम होते जाता है, और ऑस्मोटिक प्रेशर जब होता है बढ़ते जाता है तो भी क्या होगा, ये कम होते जाएगा, ठीक है। ये इन तीनों में अंतःपरासरण के समय क्या संबंध है वो दर्शाता है। जल के अंतःपरासरण के कारण कोशिका रस का ओपी कम हो जाता है, जबकि इसके टीपी में वृद्धि होती है। जब कोशिका, जब अंतःपरासरण की क्रिया होती है तो कोशिका जो रस होता है, सेल सेप जिसको बोलते हैं, उसमें ऑस्मोटिक प्रेशर परासरण दाब जो होता है वो कम हो जाता है, जबकि इसका टर्गर प्रेशर जो होता है, स्फीति दाब जो होता है वो बढ़ जाता है। परिणाम स्वरूप विसरण दाब न्यूनता डीपीडी का मान घटकर शून्य हो जाता है तथा कोशिका जो होती है पूर्ण रूपीय स्थित हो जाती है। डीपीडी और SP is equal to OP minus TP. जिस समय परासरण दाब एवं स्फीति दाब बराबर होंगे, पर ओपी ऑस्मोटिक प्रेशर और टर्गर प्रेशर जब बराबर होंगे तो कोशिका के अंदर जल का परासरण जो होगा वो शून्य हो जाएगा। दूसरे शब्दों में देखेंगे कि कोशिका से जल निकालने पर, जब कोशिका से जल निकालते हैं तो उस समय कोशिका रस का परासरण दाब में वृद्धि होती है, जबकि स्फीति दाब का मान कम हो जाता है। अंततः कोशिका जो होती है पूर्ण रूपेण संकुचित या फ्लैसिड हो जाती है। ऐसी स्थिति में टर्गर प्रेशर शून्य हो जाता है। जैसे जैसे जल कोशिका में प्रवेश करता है वैसे वैसे उसका टीपी बढ़ता जाता है, जिसके कारण कोशिका भित्ति पर दबाव पड़ता है। जब जैसे जैसे जो जल होता है वो कहाँ जाता है, कोशिका के अंदर पहुंचता है। ये कोशिका है, जब जैसे जैसे ये जल जाएगा तो उसका टीपी बढ़ता जाता है, फूलता जाता है और कोशिका भित्ति पर दबाव बढ़ता है। भित्ति जल भरते जाएगा तो क्या होगा, इलास्टिसिटी के कारण कोशिका खींचते जाएगा, और कोशिका खींचेगा तो क्या होगा कि सेल वॉल जो होगा वो क्या होगा, उसमें प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है, उसमें दबाव पड़ता है। चूँकि कोशिका भित्ति क्या होती है, प्रत्यास्थ होती है। फिर है नेक्स्ट टॉपिक आपका जल विभव की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ वाटर पोटेंशियल। उष्मागतिकी का नियम देखेंगे। उष्मागतिकी का नियम के अनुसार किसी तंत्र के प्रत्येक अणुओं में उन, उनकी मुक्त ऊर्जा होती है। जो प्रत्येक तंत्र होता है, कोई भी सिस्टम अगर देखेंगे तो उसमें क्या होगा, मुक्त ऊर्जा होगा, फ्री एनर्जी होती है, जिससे क्या होता है कि वो अलग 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 ताप में, दाब में कार्य करने की क्षमता होती है। परासरण की क्रिया में जल के अणुओं का गमन होता है। जब परासरण की क्रिया होती है तो क्या कहता है, जल का अणु जो होता है वो गमन होता है, जिसे विभिन्न सांद्रताओं के अंतर द्वारा स्पष्ट नहीं किया जा सकता, है ना। इसको क्या होता है कि इसका जो विभिन्न सांद्रता होता है उसके द्वारा अंतर नहीं स्पष्ट कर सकते, अतः इसे दो क्षेत्रों में जल की मुक्त ऊर्जा के अंतरों द्वारा व्यक्त किया जाता है। क्या वो रहे कि जो जल का जो क्षेत्र होता है, मतलब जल की जो मुक्त ऊर्जा होती है अलग अलग क्षेत्रों में, उसमें जो मुक्त ऊर्जा होती है उसके अंतरों द्वारा व्यक्त किया जाता है। शुद्ध जल में उपस्थित जल के अणुओं की मुक्त ऊर्जा, जो शुद्ध जल होता है उसमें उपस्थित जो जल के अणुओं की मुक्त ऊर्जा होती है या किसी अन्य तंत्र जैसे पादप कोशिका में जो जल होता है उसमें उपस्थित जल के अणुओं की मुक्त ऊर्जा में अंतर को ही क्या बोलेंगे, जल विभव। क्या बोल रहा है कि जब दो अलग अलग तंत्र में जल के जल के अणुओं की ऊर्जा का अंतर होता है, जल में अणुओं में जल की अणुओं में जो मुक्त ऊर्जा का अंतर होता है उसको क्या बोलेंगे, जल विभव कहते हैं। इसे ग्रीक शब्द साई, पी एस आई या डब्ल्यू डब्ल्यू के द्वारा शो किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। इसका मापन जो होता है वो बार अर्थात दाब की इकाई के रूप में किया जाता है। इसका मापन किसके रूप में किया जाता है, बार अर्थात दाब के इकाई के रूप में। एक bar is equal to fourteen point five L B या Y into seven fifty M M H G O R. जल विभव का मान जो होता है, जल विभव के मान में कमी विलयन में विलायकों के सॉरी विलयन में विलेय के जब मिलाते हैं तो शुद्ध जल का, शुद्ध जल के जल विभव का मान क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। कोई विलयन में कोई विलेय मिलाएंगे तो शुद्ध जल का विभव क्या होगा, शुद्ध जल का जल विभव जो हो जाएगा शून्य हो जाएगा। लेकिन अन्य अन्य सभी जल के लिए जल विभव का मान हमेशा क्या होता है, ऋणात्मक होता है। दूसरे शब्दों में जल के अणुओं का प्रवाह हमेशा अधिक जल विभव से कम जल विभव के ओर होता है। क्या बोल रहा है कि जल के अणुओं का प्रवाह कब होता है, प्रवाह कैसे होता है, अधिक जल विभव वाले से कम जल विभव वाले के ओर होता है। किसी कोशिका के कोशिका द्रव्य का जो जल विभव होगा वो डब्ल्यू विसरण दाब न्यूनता या चूषण दाब के बराबर किंतु विपरीत होता है। क्या बोल रहा है कि जल विभव का अगर देखेंगे किसी भी कोशिका या कोशिका द्रव्य का जो जल विभव होता है वो विसरण दाब न्यूनता या फिर चूषण दाब के बराबर किंतु विपरीत होता है। ठीक है, चूंकि शुद्ध जल का जल विभव जो होता है वो शून्य होता है और विलेय के अणुओं की उपस्थिति के कारण जल की मुक्त ऊर्जा के मान में कमी होती है। जल विभव का मान आंतरिक कारकों को जोड़कर ज्ञात किया जाता है। जल विभव का मान कैसे ज्ञात करते हैं, आंतरिक कारकों को जोड़कर, जिसमें से पहला है आपका मैट्रिक विभव, दूसरा है आपका विलय विभव, तीसरा है आपका दाब विभव। ठीक है, मैट्रिक विभव वो होता है जिसमें मैट्रिक विभव को स्मॉल एम से शो करते हैं। मैट्रिक विभव वो होता है जिसका उपयोग किसी सतह के मृदा कण अथवा कोशिका भित्ति के लिए किया जाता है। जो को-, कोई भी सतह होता है उसमें मृदा कण होता है, है ना, उसमें क्या होता है, उसके लिए जो सेल वॉल होता है उसके लिए किया जाता है, जो को-, जो कि जल के अणुओं का अवशोषण करता है। क्या करता है, जल के अणुओं का अवशोषण करता है। विलय विभव जो होता है सॉल्वे-, सॉल्यूट पोटेंशियल, जिसे परासरण विभव भी कहते हैं। सॉल्यूट पोट-, सॉल्यूट पोटेंशियल को क्या बोलेंगे, परासरण विभव, जिसके द्वारा जल विभव के मान में कमी आती है। क्या होता है, जल के मान में, जल विभव के मान में कमी आती है। इस प्रकार दाब विभव वॉल प्रेशर जो होता है, प्रेशर पोटेंशियल के वो जो वॉल प्रेशर जो होता है, दाब विभव जिसको बोलेंगे, वो क्या होता है, बराबर होता है। वॉल प्रेशर और दाब विभव जब लगभग बराबर होंगे। वॉल प्रेशर पादप तंत्र के लिए जो वॉल में भित्ति में जो प्रेशर होता है, दाब होता है, वो पादप तंत्र के लिए मैट्रिक विभव का मान क्या होता है, अत्यंत कम होता है। मैट्रिक विभव में उसका मान क्या होगा, एकदम कम, अतः इसकी गणना हम लोग नहीं कर सकते। देखो इसमें दिखाया गया है कि रिलेटिव जो सेल वॉल्यूम और पोटेंशियल बार जो है, पोटेंशियल बार किसको हम लोग मापन से शो करते हैं, बार से, है ना, और रिलेटिव सेल वॉल्यूम जो है वो सेल का जो वॉल्यूम है उसके हिसाब से उसका बताया है कि इसमें कैसे कैसे विभव लगता है, मतलब कौन कौन से विभव, कौन कौन से प्रेशर, कौन कौन से दाब लगेंगे। तो अगर फुल्ली टर्गर देखेंगे तो ये ऐसा बढ़ता है, टर्गर प्रेशर जब लगता है तो ये पॉजिटिव होता है, ठीक है, वाटर पोटेंशियल नेगेटिव होता है और ऑस्मोटिक पोटेंशियल नेगेटिव होता है। जल अवशोषित करती कोशिका में होने वाले परिवर्तन साई एस और साई पी का मान बराबर परंतु विपरीत चिन्ह युक्त हो जाते हैं। साई, साई एस और साई पी, देखो साई पी और साई एस का जो मान होता है वो क्या होता है, बराबर होता है, ये और ये जो होगा वो बराबर होगा, लेकिन क्या होता है कि इनका जो चिन्ह होता है वो विपरीत हो जाता है, एक पॉजिटिव होगा टर्गर प्रेशर और ऑस्मोटिक पोटेंशियल क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तब कोशिका रस का जो सेल विभव जो होता है वो क्या हो जाएगा, घटकर शून्य हो जाता है। जल विभव जो होता है वो घटकर शून्य हो जाता है। जब एक कोशिका जल अवशोषित करती है तब वह स्लथ कोशिका फ्लैसिड सेल जिसका शून्य होता है, कोशिका रस का परासरण दाब उसके जल विभव के बराबर होता है। अगर उसका फ्लैसिड सेल जो होता है, फ्लैसिड कोशिका का जो दाब होता है वो अगर शून्य होगा तो उसका परासरण विभव और कोशिका रस का जल विभव दोनों क्या होगा, बराबर होगा। जब इस कोशिका को शुद्ध जल में रखा जाता है ना, पहले क्या हो गया कि अगर एक कोशिका में जल, जल अवशोषित कर लेता है तो उसको क्या होता है, उसका जो फ्लैसिड कोशिका होता है उसका जल विभव और परासरण विभव क्या होगा, शून्य होगा या फिर बराबर होगा। तो कोशिका को यदि अगर हम लोग शुद्ध जल में रखते हैं तब जल कोशिका के अंदर परासरण करने लगता है, ऑस्मोसिस करने लगता है, तो जिसके कारण कोशिका भित्ति पर दबाव पड़ता है। अतः जो जल होता है उसमें अंतः परासरण के कारण कोशिका का आयतन बढ़ता जाता है और कोशिका रस की सांद्रता भी कम होती जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, परासरण विभव में वृद्धि होती है। जिसके परिणाम स्वरूप क्या होगा, परासरण विभव में वृद्धि। जिस बिंदु पर परासरण विभव का मान परासरण दाब के मान के बराबर होता है तथा कोशिका का जल विभव घटकर शून्य हो जाता है, तब कोशिका पूर्ण रूप से स्फीत दशा में आ जाती है। कौन से दिशा में आ जाती है, तब कोशिका स्फीत दशा में। इसके पश्चात कोशिका के आयतन में वृद्धि की संभावना समाप्त हो जाती है।
नेक्स्ट टॉपिक है आपका दो समीपस्थ कोशिकाओं के मध्य जल का प्रवाह। जो आसपास में कोशिकाएं जो रहती है उनमें जल का प्रवाह कैसे होता है, तो उनमें जल का प्रवाह जो होता है वो परासरण विभव की प्रवणता, ग्रेडियंट ऑफ ऑस्मोटिक पोटेंशियल पर निर्भर नहीं होता है, बल्कि यह जल की प्रवणता और उसके मान पर निर्भर करता है। उदाहरण है अगर देखते हैं कि दो कोशिकाएं जैसे कि ए और बी जो है एक दूसरे के संपर्क में है, ए नाम का एक कोशिका है और बी नाम का एक कोशिका है, दोनों एक दूसरे के संपर्क में है, तो दोनों का जो परासरण विभव होगा, मतलब इसका परासरण विभव जो होगा ट्वेंटी बार होगा और इसका दाब जो स्फीति दाब जो होगा वो ट्वेल्व बार होगा। इसी प्रकार इसका बोल रहा है कि सेवनटीन बार होगा, सॉरी सिक्सटीन बार होगा और सिक्सटीन बार इसका दाब विभव होगा। तो इस स्थिति में जल का प्रवाह ए से बी की ओर होता है। तीन विभिन्न भौतिक स्थितियों में जल विभव का मान जो होता है volume of in three different state. पूर्ण स्फीत कोशिका का जल विभव जो होता है वो एक पूर्ण स्फीत कोशिका का परासरण विभव एवं दाब विभव बराबर परंतु विपरीत चिन्ह युक्त होते हैं, अतः इनका जल विभव जो होगा वो शून्य हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है आपका जीव द्रव्य कुंचन। जीव द्रव कुंचन जो वो कुंचन, कुंचन का मतलब होता है सिकुड़ना, ठीक है। तो रसानुकुंचन वह क्रिया होती है जिसमें अति पराश्रयी बाह्य में माध्यम जो होता है, अति पराश्रयी जो तनु विलयन भी बोल सकते हैं, उसमें क्या होता है कि उसकी उपस्थिति में जो विलयन की उपस्थिति में कोशिका का विलायक के अणु जो होते हैं वो गमन करने की वह प्रक्रिया के कारण, जिसके कारण जीव द्रव्य कोशिका भित्ति से अपना संसर्ग छोड़ने लगता है, जीव द्रव्य कुंचन कहलाता है। क्या बोल रहा है कि अगर अति पराश्रयी माध्यम है तो उसमें क्या होगा, परासरण कम सांद्रता से अति सांद्रता की ओर होगा, है ना। तो क्या होगा, जो जो जीव द्रव्य है वो निकलते जाता है तो सिकुड़ते जाता है, इसी को क्या बोलते हैं, प्लाज्मोलाइसिस या जीव द्रव्य कुंचन। जीव द्रव्य कुंचन की वह स्थिति जिसमें जीव द्रव्य कोशिका भित्ति के संसर्ग से हटना शुरू करता है तो प्रारंभिक जीव द्रव्य कुंचन कहलाता है। इस तरह वह अवस्था जिसमें जल के बाहर परासरण की क्रिया तथा जीव द्रव्य के संकुचन की क्रिया जारी रहती है तो अंततः जीव द्रव्य कोशिका भित्ति का क्या होता है, साथ को छोड़कर पूर्णतः सिकुड़ जाता है और गोल हो जाता है, इसे प्रत्यक्ष जीव द्रव्य कुंचन कहते हैं। इस तरह वह अवस्था जिसमें जल के बाह्य परासरण की क्रिया तथा जीव द्रव्य के संकुचन की क्रिया जारी रहती है तथा जीव द्रव्य कोशिका भित्ति का साथ पूर्ण छोड़कर सिकुड़ जाता है, इसको क्या बोलते हैं, द्रव्य कुंचित कोशिका का अगर अल्प पराश्रित विलयन या जल में रख दिया जाए तो जो सिकुड़ चुका है अगर उसको फिर से हम लोग जल में रख देते हैं तो जीव द्रव्य अपनी पहली वाली स्थिति में लौट आती है। इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, जीव द्रव्य विकुंचन कहते हैं, डीप्लाज्मोलिसिस कहते हैं। अतः यह अंतःपरासरण के कारण ही संभव हो पाता है।